Hello dear students, welcome to smart knowledge. प्यारे बच्चों, आज की जो वीडियो है उसमें क्लास सिक्स का sst का पेपर डिस्कस करेंगे। काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है वीडियो, क्योंकि जो पेपर हम इस तरह से करते हैं उनमें काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर होते हैं। आपको पेपर का पैटर्न पता चलता है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके सारे वन शॉट में रिवाइज हो जाते हैं, अलग-अलग तरह के, चाहे वो वन मार्क के हों, चाहे वो टू मार्क के हों, मैप हो। तो इसीलिए जो samplepaper होते हैं, प्रीवियस ईयर पेपर होते हैं, वो बहुत ज़रूरी होते हैं करने। देखिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों में साथ में करेंगे, ठीक है। तो पृथ्वी के कितने प्राकृतिक उपग्रह हैं? तो क्या आंसर आएगा? पृथ्वी के कितने प्राकृतिक उपग्रह हैं? केवल एक है। सबसे पहले किस जानवर को पालतू बनाया गया था? तो सबसे पहले कुत्ते के जंगली पूर्वज को प-, जो है पालतू बनाया गया था। तीसरा क्वेश्चन है, नवपाषाण काल की शुरुआत कब से मानी जाती है? तो दस हज़ार साल से पहले से ये जो है नवपाषाण काल की शुरुआत मानी जाती है। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर फोर, चंद्रमा के सतह पर पहले कदम रखने वाला व्यक्ति कौन था? तो कौन था बच्चों? नील आर्मस्ट्रॉन्ग था। भीमबेटका की गुफाएं भारत के किस राज्य में स्थित हैं? तो भीमबेटका की गुफाएं कहाँ पर हैं? ये हैं मध्य प्रदेश में। अगला क्वेश्चन है, त्वचा के रंग के कारण कक्षा में प्रवेश देने से मना करना डैश का उदाहरण है। तो किसका उदाहरण है? ये भेदभाव का उदाहरण रहेगा, ठीक है, भेदभाव नहीं करना चाहिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, त्वचा के रंग के कारण हमने कर लिया भेदभाव। ग्राम पंचायत में प्रत्येक वार्ड के प्रतिनिधि को क्या कहा जाता है? तो प्रत्येक वार्ड के प्रतिनिधि को क्या कहा जाता है? पंच कहा जाता है, ठीक है। ग्राम पंचायत के प्रत्येक वार्ड के प्रतिनिधि को पंच कहा जाता है। उसके बाद इंग्लिश मीडियम में क्वेश्चन रहेंगे, how many natural satellites does the earth have? तो अर्थ में कितने नेचुरल सैटेलाइट हैं अर्थ के? One. Which of the animal was first domesticated? Wild ancestor of dog. When is the beginning of Neolithic period considered? तो फ्रॉम टेन थाउजेंड ईयर्स। नेक्स्ट देखिए, the first person to step on the surface of moon was Neil Armstrong and in which the following state union territory Bhimbetka caves located? तो भीमबेटका केव्स कहाँ है? मध्य प्रदेश में है, ठीक है, मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट है टू, uh, उसके बाद अगला क्वेश्चन है, to prohibit entry of the class due to skin colour is an example of. तो अगर क्लास में स्किन कलर से एंट्री नहीं दी जाती तो क्या बोलते हैं उसको? Discrimination. The representative of each ward of the gram panchayat, उसको क्या बोलते हैं? पंच बोलेंगे, ठीक है। ईच वार्ड ऑफ ग्राम पंचायत को क्या बोलेंगे हम? पंच बोलते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, सभी के लिए समान शिक्षा की व्यवस्था करना क्या प्रदर्शित करता है? तो ये समानता प्रदर्शित करता है। ग्राम सभा का गठन कितने वर्षों के लिए होता है? तो ये जो है पाँच वर्षों के लिए होता है। सरपंच का चुनाव जो है वो कौन करते हैं? केवल वार्ड पंच, केवल पंचायत क्षेत्र के लोग या केवल पंचायत क्षेत्र के सरकारी कर्मचारी, ठीक है, या वार्ड पंच और पंचायत क्षेत्र के लोग मिलकर करते हैं। तो इसमें डी आ जाएगा, वार्ड पंच और पंचायत क्षेत्र के लोग मिलकर करते हैं। लघु पाषाण औजार, औजार जो है वो किस काल से संबंधित हैं? तो वो किस काल से संबंधित रहेंगे? मध्यकाल से। उसके बाद राख के अवशेष हमें किस पुरास्थल से प्राप्त हुए हैं? तो राख के अवशेष हमें कुरनुल की गुफाओं से प्राप्त हुए हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, दिया गया है भीमबेटका किस नदी के तट पर है? तो भीमबेटका जो है वो नर्मदा नदी के तट पर है। उसके बाद नवपाषाण युग में अनाज को पीसने के लिए डैश का प्रयोग किया जाता था। तो किसका प्रयोग किया जाता था? ओखली और मूसल का जो है प्रयोग किया जाता था। इंग्लिश मीडियम में देखते हैं making arrangement of equal education for all represent क्या रिप्रेजेंट करता है सबके लिए? एजुकेशन इक्वलिटी रिप्रेजेंट करता है। The Gram Sabha is constituted for, Gram Sabha कितने साल के लिए गठन की जाती है? पाँच साल के लिए। सरपंच इज इलेक्टेड बाय, इसका आंसर आपका डी रहेगा। ठीक है, उसके बाद देखिए microliths are related to which period, तो मीजोलिथिक एज आ जाएगा। From which side do we find the remains of ash, तो कुरनुल केव आ जाएगा। On the banks of which river the Bhimbetka site located, तो कहाँ है? नर्मदा नदी के किनारे है। In the Neolithic age dash was use for grinding grains, तो मोर्टर एंड पेस्टल का यूज़ किया जाता था। उसके बाद नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन दिया गया है गलत मिलान, इसमें आपको गलत मिलान बताना है। तो इसमें गलत मिलान क्या हो जाएगा आपका? नवपाषाणिक पुरास्थल इनाम गांव, ये जो है इसमें गलत हो जाएगा, इनाम गांव, ए फिफ्टींथ का ए हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है नियोलिथिक साइट जो है इसमें क्या इनकरेक्ट हो जाएगा? इनाम गांव, तो फिफ्टींथ का ए आपका आंसर हो जाएगा। उसके बाद देखिए सेकंड क्वेश्चन दिया गया है आपका खंड ख है, आरंभिक लोग खेती करने के लिए एक ही स्थान पर लंबे समय तक क्यों रहने लगे? अथवा में देखेंगे कृषकों पशुपालनों का रहन सहन आखेटक खाद्य संग्राहकों से किस प्रकार भिन्न था। ठीक है, इंग्लिश मीडियम में साथ में देखेंगे early people, early people started living at one place for long period for farming, why and how was the lifestyle of farmer herders different from the hunter gatherers. तो सेकंड के फर्स्ट का आंसर होगा खेती से संबंधित कार्य और फसलें उगाने में लंबे समय तक इंतजार करना पड़ता है, work related to farming and the long wait for crops to grow. ठीक है, अब सेकंड का आंसर जो रहेगा आपका एक जगह टिक कर रहना, स्वयं फसल पौधे उगाना, जटिल सामाजिक व्यवस्था। ठीक है, staying in one place, growing crops and plants to on one's own and complex social structure. इसीलिए जो है उनका लाइफस्टाइल फार्मर हर्डर्स का उनसे ज़्यादा मुश्किल था। नेक्स्ट देखिए India is a secular country, elaborate the statement. India एक सेकुलर कंट्री है यानी धर्मनिरपेक्ष देश है, इस स्टेटमेंट को आपको इलेबोरेट करना है। थर्ड क्वेश्चन है, तो इंडिया जो है वो एक धर्मनिरपेक्ष देश क्यों है? तो सभी धर्मों को मानने वाले लोगों के साथ समान व्यवहार, समान व्यवहार होता है और बिना भेदभाव के अपने धर्मों का पालन हम कर सकते हैं। Equal treatment of people of all religion and following one's religion without discrimination, तो कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं होता, इसीलिए भारत जो है वो एक सेक्युलर कंट्री है, धर्मनिरपेक्ष राज्य है। अगला क्वेश्चन है how does prejudice affect the life of people, explain with example. Question number four है पूर्वाग्रह किस प्रकार मानव जीवन को प्रभावित करता है, उदाहरण से आपको समझाना है।
तो पूर्वाग्रह क्या होता है, हम पहले ही किसी भी चीज़ या किसी भी कोई भी बात होती है तो उसके अकॉर्डिंग अपनी धारणा पहले ही बना लेते हैं, चाहे वो ठीक ना हो, लेकिन वो क्या करता है, अगर हम ऐसे पहले ही धारणा बना लेते हैं तो इससे हमारे अंदर एक अविश्वास की भावना जन्म लेती है और कई बार यह क्या होता है, भेदभाव का कारण भी बन जाता है। So this give rise to a feeling of distrust and many times this because a cause of discrimination. ठीक है, इससे हम पहले ही भेदभाव करने लगते हैं। जैसे हाँ, आपने एग्जाम्पल भी पढ़े होंगे कि हम मानते हैं गांव के लोग जो है वो आ, कैसे होते हैं, पैसे खर्च करके खुश नहीं होते हैं, वो अनपढ़ होते हैं, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। वो हमारे अंदर एक पूर्वाग्रह जो जन्म ले लेता है, ठीक है, उसी के कारण हम उनके साथ और शहर के लोगों के साथ क्या करने लगते हैं, भेदभाव करने लगते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, उल्का पिंड किसे कहते हैं और अथवा में दिया गया है सौर मंडल किसे कहते हैं। इंग्लिश मीडियम में है what are meteorites and what is the solar system. तो उल्का पिंड क्या होते हैं, सूर्य के चारों ओर जो है चक्कर लगाने वाले पत्थर के छोटे छोटे टुकड़े कहलाते हैं। ठीक है, और सौरमंडल किसे कहते हैं, सूर्य, आठ ग्रह, उपग्रह और कुछ अन्य खगोलीय पिंड मिलकर क्या बनाते हैं, सौरमंडल बनाते हैं। Small pieces of stone revolving around the sun is known as meteorites, and the sun, eight planets, satellites and some other celestial bodies together form the solar system. ये इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है। अब आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन रहेंगे यहाँ से तीन तीन नंबर के। What time will be there in London when it is four thirty A M in India. ठीक है, जब लंदन में क्या टाइम होगा, जब इंडिया में क्या टाइम है, फोर थर्टी है। ठीक है, गिव रीज़न। और में दिया गया है almost every country has adopted standard time, give reason. हर एक कंट्री ने एक स्टैंडर्ड टाइम अपनाया हुआ है, हर एक कंट्री का अपना एक स्टैंडर्ड टाइम होता है, तो ऐसा क्यों है, आपको विद रीज़न बताना है। हिंदी मीडियम में रहेगा, जब भारत के सुबह के साढ़े चार बजते हैं तब लंदन में कितने बजे होंगे, कारण बताइए। और लगभग सभी देशों ने मानक समय को अपनाया है, कारण बताइए। तो जब इंडिया में रात के ग्यारह बजे होंगे तो जो है यहाँ पर साढ़े चार होंगे तो वहाँ पर कितने बजे होंगे लंदन में, रात के ग्यारह बजे होंगे। और ये अंतर जो है ये क्या है, एटी टू थर्टी देशांतर का, और इसके कारण है, और यह भारत के पश्चिम में स्थित है। और हर डिग्री पर कितने का अंतर हो जाता है, समय का चार मिनट का अंतर हो जाता है। तो हम इस तरह से अंतर जो है दो हमारे देश में और लंदन में कितना अंतर है, एटी टू डिग्री थर्टी। तो इससे हम देखते हैं कि कितना टाइम जो गैप रहेगा टाइम का, और एक डिग्री के लिए कितना है, चार मिनट है। तो यहाँ से हम देखते हैं। अब एट इलेवन पी एम इंग्लिश में देखिए, the difference is eighty two degree thirty longitude and it is located west of India. तो लंदन में इतना डिफरेंस है और एक डिग्री के लिए कितना अंतर आता है टाइम का, there is a time difference of four minute per degree. अगले का आंसर क्या रहेगा कि हर एक देश ने एक स्टैंडर्ड क्यों लिया हुआ है, टाइम एक मानक टाइम क्यों है। तो अलग अलग यामोत्र पर स्थित स्थानों के स्थानीय समय में अंतर होता है। ठीक है, जैसे हमने देखा अभी, तो अलग अलग यामोत्र पर होता है रेलगाड़ियों की समय सारणी में कठिनाई।
So there is difference in the local time of places located at different longitude and difficulty in the train schedules. कोई भी एक एग्जाम्पल आप दे सकते हो। अगर ऐसा नहीं करेंगे तो क्या कठिनाई आएगी, ट्रेन शेड्यूल जो है वो सब गड़बड़ हो जाएगा। इसीलिए मानक समय में एक मानक समय रखना पड़ता है हर एक देश को। उसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, ग्राम पंचायत की आमदनी के स्रोतों का वर्णन कीजिए और ग्राम ग्राम सभा की बैठक में सभी सदस्यों को हिस्सा क्यों लेना चाहिए। इंग्लिश मीडियम में देखेंगे, describe the source of income of gram panchayat, gram panchayat की इनकम के क्या सोर्स हैं and why should all the members participate in the meeting of gram sabha. तो इनकम के स्रोत क्या होंगे, घर व बाजारों से कर जो टैक्स होता है ना, आपके घर पे भी टैक्स, आपके घर से भी टैक्स लिया जाता है, वही इसका इनकम का सोर्स है। और सरकारी योजनाएँ जो होती हैं उनसे मिलने वाली राशि, amount of tax from homes and market and amount received from government schemes. उसके बाद देखिए हमें ग्राम सभा में क्यों भागीदारी लेनी चाहिए, तो अपने क्षेत्र के विकास के लिए भागीदारी लेनी चाहिए, पंचायत को जवाबदेह बनाने के लिए और जो पैसा सरकार देती है उसके दुरुपयोग को रोकने के लिए हमें ग्राम सभाओं में पार्टिसिपेट करना चाहिए। तो participation in the development of one's area to make the panchayat accountable and to prevent the misuse of funds. उसके बाद नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन है, ताप कटिबंध किस प्रकार जलवायु को प्रभावित करते हैं, और इसी के अथवा में दिया गया है प्रमुख यामोत्तर से अंतर्राष्ट्रीय मानक की समय की गणना की विधि का वर्णन कीजिए। इंग्लिश मीडियम में देखेंगे, how do heat zones affect climate, explain and explain the process of calculating international standard time from the prime meridian. Prime meridian से इंटरनेशनल स्टैंडर्ड टाइम जो है कैसे कैलकुलेट किया जाता है उसका प्रोसेस एक्सप्लेन करना है। तो इसमें आंसर रहेगा फर्स्ट का उष्ण कटिबंध सबसे अधिक गर्मी प्राप्त करते हैं, अतः गर्म क्षेत्र रहते हैं। शीतोष्ण कटिबंध सूर्य से तिरछी किरणें प्राप्त करते हैं, इसीलिए क्षेत्र का तापमान मध्यम रहता है। और शीत कटिबंध जो होते हैं उनमें बहुत अधिक ठंड होती है, सूर्य क्षितिज से ऊपर नहीं आ पाता है। ताप में अंतर की वजह से जलवायु क्या रह जा, हो जाती है, अलग अलग हो जाती है। इसके कारण वायु दाब व पवनों की दिशा में बदलाव आता है। द ट्रॉपिकल जोन इंग्लिश में देखेंगे, the tropical zone receive the most heat and hence the area remains warm. The temperate zone receive standard rays, slanted rays, ठीक है, slanted rays from the sun and hence the area temperature is moderate. जो पोलर रीजन होता है that is very cold, the sun can not rise above the origin. Due to temperature difference the climate become varied, climate change हो जाता है and this causes the change in air pressure and wind direction. उसके बाद किस तरह से हम मापते हैं, तो इसमें आ जाएगा पृथ्वी पर खींची गई काल्पनिक, सेकंड का आंसर है अथवा में जो दिया गया है, पृथ्वी पर खींची गई काल्पनिक रेखा जो ऊपरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से जोड़ती है देशांतर रेखा कहलाती है। जीरो डिग्री देशांतर रेखा को प्रधान मध्यम जो है क्या कहते हैं, प्रधान मध्य रेखा कहते हैं। और प्रधान मध्य रेखा के पूर्व और पश्चिम में 180 देशांतर रेखाएँ हैं और प्रत्येक एक डिग्री पर समय का अंतर कितना होता है, चार मिनट का अंतर होता है। ठीक है, तो पूर्व की ओर बढ़ने पर समय की गणना आगे की ओर की जाती है और पश्चिम की ओर बढ़ते हैं यानी जो देशांतर रेखा है हमारे बच्चे, उसमें पूर्व की तरफ अगर हम कोई किसी कंट्री में जाएंगे तो हर एक डिग्री पर चार चार मिनट, चार चार मिनट ऐसे हम उसको प्लस करते जाते हैं और फिर एक टाइम निकाला जाता है कि वहाँ पे उस समय कितना टाइम हम करेंगे। पश्चिम की ओर बढ़ने पर समय की गणना पीछे की तरफ कर ली जाती है। ठीक है, इंग्लिश में देखेंगे, the imaginary line drawn on the earth that connect the north pole to the south pole is called the longitude. The zero degree longitude is called the prime meridian. There are 180 longitude lines in the east and west of the prime meridian. There is a difference of 4 minutes at each degree. ठीक है, हर एक टाइम डिफरेंस क्या रहेगा, 4 minute at each degree. As you move east time is calculated ahead, as you move west time is calculated backward. ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट देखिए, ये आपको पैराग्राफ दिया गया है, ये आपको पढ़ना है बेटा, थोड़ा सा ब्लर है तो आप थोड़ा सा जो है कंसंट्रेट करके पढ़िएगा इसको। आ, तो इसमें अफसाना के बारे में दिया गया है। तो इसमें देखिए, अफसाना आज भी हम सबको खेल ख़त्म होते ही घर पहुंचना पड़ता है, लेकिन लड़कों, लड़के तो खेल के बाद भी वहाँ घूम कर बातें करके आराम से घर जाएं तो भी किसी को फ़र्क नहीं पड़ता। खुद स्कूल से घर के बाद जाने पर अपनी मम्मी के साथ दो तीन घरों की सफाई का काम करती है, फिर पढ़ाई करती है और सबके बाद खेलने जा पाती हूँ। अपने घर में मम्मी की मदद करती हूँ। मेरे भाई की अगर चाय चाहिए वह खुद और खुद बनाए तो माँ कहती है तीन तीन बहनें हैं फिर भी भाई को काम करना पड़ता है। अन्य लड़की कहती है जब जरीन के छोटे भाई को ही देखो, यह सिर्फ पाँच साल का है, पाँच छः साल का है, यह भी बोलता है कि मम्मी तुम दीदी को क्यों भेजती हो, दीदी अच्छी नहीं लगती है ग्राउंड में खेलते हुए। ठीक है, अगर उससे पूछो तो खुद खेलेगा तो बोलता है हाँ मैं तो लड़का हूँ, खेले जो है खेलूँगा। तो अफसाना को खेलने जाने से दूसरों के घरों में काम करना, अफसाना को खेलने जाने से पहले दूसरों के घरों में काम करने क्यों जाना पड़ता है? तो क्यों जाना पड़ता है? अपनी मम्मी की मदद के लिए। जब अफसाना का भाई जो है अपने लिए चाय बनाता है तो उसकी मम्मी अफसाना और बहनों पर क्यों नाराज़ हो जाती है? तो उस समय अफसाना क्यों नाराज़ हो जाती है? अफसाना क्योंकि मम्मी क्यों नाराज़ हो जाती है? क्योंकि उस उनका मानना है कि लड़कों को घर का काम नहीं करना चाहिए। Afsana mother believe that boys should not do house work. उसके बाद अगला क्वेश्चन है, दिए गए अनुच्छेद में लिंग भेद से संबंधित कोई एक घटना का वर्णन जो है आपको करना है। ठीक है, तो उसके बारे में आपको लिखना है। तो अगर आपके आसपास कोई भी ऐसे लिंग भेद की घटना जहां लड़के लड़की में भेदभाव किया जाता हो, वो आप अपने शब्दों में लिख सकते हो। उसके बाद एक क्वेश्चन और है, क्वेश्चन नंबर 9। ठीक है, सोर्स बेस्ड क्वेश्चन से पहले what happens to the early humans when they change from hunter gatherer to farmer herders. ठीक है, तो जब वे हंटर गैदरर से यानी शिकार करने से जो है अपनी कृषि करने लगे तो क्या चेंज आया? उनका एक स्थायी आवास हो गया, स्थायी आवास हो गया, स्वयं के लिए भोजन उत्पादन, बुने हुए वस्त्रों का उपयोग करने लगे, पशुओं के विभिन्न उपयोग करने लगे और मृद भांडों का उपयोग करने लगे, यानी मिट्टी के जो घड़े होते हैं मिट्टी के घड़े बनाने लग गए। तो परमानेंट हाउस हाउसिंग हो गई। Production of food for oneself, started using woollen clothes like cotton and various uses of animals and started using earthenware. उसके बाद देखिए बेटा, ये अफसाना वाला पैराग्राफ यहाँ भी दिया हुआ है, मैंने आपको कंप्लीट समझा दिया है, तो आप यहाँ से इसको इंग्लिश में पढ़ सकते हो।
इसमें देखते हैं, इसमें थोड़ा सा जो है कुछ क्लियर नज़र आ रहा है। सुनीता जब पाँच साल की थी तो उसमें नील आर्मस्ट्रॉन्ग को चाँद पर उतरने का चित्र देखा, ठीक है। तो इसको आप एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा। पाँच साल की उम्र में सुनीता ने किसे चाँद पर उतरते देखा? नील आर्मस्ट्रॉन्ग को। सुनीता ने अंतरिक्ष यात्री के रूप में क्या उपलब्धि हासिल की? तो उसने क्या उपलब्धि हासिल की थी कि वो जो है क्या बनी, वो पायलट बनी थी। तो यहाँ से लिख देंगे सुनीता विलियम्स 2007 में अंतरिक्ष में सबसे लंबे समय तक रहने वाली कौन थी? पहली महिला थी। उसके बाद सुनीता के अंतरिक्ष यात्री बनने का सफ़र जो है वो आपका सफ़र का वर्णन करना है। तो दसवीं कक्षा के उपरांत सुनीता बनना तो गोताखोर चाहती थी, पर बन गई हेलीकॉप्टर पायलट, ठीक है। और एक दिन उसे किसी अंतरिक्ष यात्री से पता चला कि वे आगे पढ़ाई करे तो अंतरिक्ष में जा सकती है। तो यहाँ से यहाँ तक आप इसको लिख देंगे। उसके बाद अगला अनुच्छेद दिया गया है, ठीक है, ये भी आप पढ़ लेंगे। इसमें है कि अफसाना की अम्मी उसके बास्केटबॉल खेलने से क्यों नाराज़ थी? क्योंकि उसकी मम्मी को क्या लगता था, उसकी अम्मी को लगता था कि लड़कियाँ जो है वो लड़कियाँ थोड़े ही बास्केटबॉल खेलती हैं, लड़कियाँ केवल घर का काम और करती हैं और पढ़ाई करती हैं। आफरीन की दादी उसके खेलने पर क्यों डांटती है? तो क्योंकि उसके खेलने पर इसलिए डांटती है कि तीनों बहनें हैं फिर भी जो है क्या है यहाँ खेलने आ जाती है, क्योंकि उसकी दादी को ऐसा लगता है कि ताकत के लिए, खेलने के लिए क्या चाहिए, ताकत चाहिए और उसके लिए दूध पीना पड़ेगा और इतने पैसे कहाँ से आएंगे। ठीक है, एक तो ये था। डांटती क्यों है? क्योंकि उन, उनकी दादी को भी क्या लगता है कि जो लड़कियां हैं वो बाहर खेलने नहीं जाती हैं, ठीक है। उसके बाद आफरीन की दादी के अनुसार खेलने के लिए क्या ज़रूरी है? तो खेलने के लिए ताकत चाहिए और ताकत के लिए दूध पीना पड़ेगा और इतने पैसे कहाँ से आएंगे, ये जो है थर्ड का आंसर हो जाएगा। उसके बाद फिर से ये दिया गया है आपको चंद्रमा के ऊपर क्वेश्चन दिया गया है अमावस्या के ऊपर। तो नए नए चंद्रमा की रात्रि को किस और नाम से जाना जाता है? तो नए चंद्रमा की रात्रि को अमावस्या के नाम से जाना जाता है। किससे जाना जाता है? अमावस्या से। एक महीने में कितनी बार पूर्णिमा होती है? तो एक महीने में पूर्ण चंद्र को हम दो बार देख सकते हैं, ठीक है। आप पूर्ण चंद्र को लगभग एक महीने में कितनी बार पूर्णिमा होती है एक महीने में? तो एक महीने में एक बार ही पूर्णिमा होगी, ठीक है। अमावस्या पूर्णिमा के कितने दिन बाद आती है? तो अमावस्या पूर्णिमा के जो है पंद्रह दिन बाद आती है। कितने दिन बाद आएगी? पंद्रह दिन बाद। उसके बाद देखिए मानचित्र दिया गया है, तो ये सारी चीज़ें आपको मानचित्र पर दिखानी है, तो आप यहाँ से दिखा देंगे बेटा। ये जो है क्या है, ये इनाम गांव है, ये मुंबई हो जाएगा, ये हल्लूर हो जाएगा, यहाँ पे ब्रह्मगिरी है और ये क्या रहेगा, कोलकाता रहेगा। उसके बाद और यहाँ पे क्या है, ये जो है आदि चन आदि चन्नूर रहेगा। क्या है ये? आदि चन्नूर, ठीक है। तो ये था बच्चों आपका sst का पेपर। थोड़ा सा ब्लर था बेटा, इसलिए मैंने कोशिश की है कि आपको सारे क्वेश्चंस जो है मैं बोल के बता दूं। फिर भी कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हो, क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट हैं, इसीलिए ज़रूर करके जाइएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.